दोस्तों, एक बार फिर भारतीय वैज्ञानिकों ने कमाल करके दिखा दिया और भारत में एक ऐसे छोटे इंजन को बना करके तैयार कर लिए है जिसके इस्तेमाल से कई ऐसी परमाणु मिसाइलों को तैयार किया जा सकता है जिससे दुश्मन का बच पाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाता है। और आज की खबर सुनने के बाद आप एक भारतीय होने पर गर्व करेंगे, इसलिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखेगा और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करके पूरी दुनिया में पहुंचाइए जिससे लोगों को पता चल सके कि भारतीय वैज्ञानिकों में कितना ज्यादा दम है। असल में दोस्तों, Hyderabad based company Raghu Vamsi machine tools, जिसे शॉर्ट फॉर्म में आरवीएमटी कहा जाता है, इन्होंने पार्टनरशिप की Indian Institute of technology Hyderabad के साथ और तैयार कर लिया है भारत का made in India micro turbo jet engine. इस इंजन का नाम है I N D R A R V two five twenty four O N. ये भारत का पहला सबसे छोटा माइक्रो टर्बो इंजन है जिसे भारत ने स्वदेशी रूप से तैयार किया है। इसके इस्तेमाल की बात की जाए तो कई प्रकार के drone, target drone, other unmanned aircraft और कई छोटे मिसाइलों के अंदर इसे फिट किया जा सकता है और दुश्मन को सीधे टारगेट किया जा सकता है। इस माइक्रो टर्बो इंजन की आवाज़ इतनी ज़्यादा कम है कि इससे दुश्मन को पता ही नहीं चलता कि उसके ऊपर कोई हमला होने वाला है। और दूसरी बड़ी खासियत कि इसे कई प्रकार की गाइडेड मिसाइल्स के अंदर इंस्टॉल किया जा सकता है। और इस माइक्रो इंजन की सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये ऑन बोर्ड पावर है, यानी कि जिस भी एयरक्राफ्ट के साथ अगर इसे अटैच किया जाता है तो इसको चलाने के लिए मेन इंजन चालू रहे ऐसा जरूरी नहीं है, यानी कि ये खुद से ही पावर जनरेट करता है और अपने इस्तेमाल के लिए सफिशिएंट पावर जनरेट कर लेता है। और इसका इस्तेमाल सिर्फ डिफेंस या फिर मिलिट्रीज में नहीं बल्कि इसे अर्बन मोबिलिटी सिस्टम में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका इस्तेमाल करते हुए कई ऐसी छोटी टैक्सीज तैयार की जा सकती हैं जिसे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक वाले एरियाज में चलाया जा सकता है। और आप कह सकते हैं कि जो मारुति सुजुकी जैसी बड़ी कंपनीज अपनी एयर टैक्सी लॉन्च करने वाली हैं, ये उनके लिए बड़ा टूल बन सकता है उन्हें पावर देने के लिए। और कहना गलत नहीं होगा कि कुछ दिनों बाद ये खबर भी सामने आ सकती है कि भारत ने made in India air taxi पर काम करना शुरू कर दिया है, क्योंकि इंजन तो हमने ऑलरेडी तैयार कर लिया। सबसे अच्छी बात है कि भारत ने इसे इंडिजिनसली डिजाइन और मैन्युफैक्चर किया है। इसमें जितने भी कंपोनेंट्स लगे हैं इन्हें भारत में ही तैयार किया गया है। कंपनी के मुताबिक हम इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए न सिर्फ इंपोर्ट्स को कम कर रहे हैं बल्कि खुद के इंडस्ट्रीज को आगे बढ़ा रहे हैं और समय के साथ चीजों को एक्सपोर्ट करने में भी भारत महारत हासिल करेगा। और अब भारत के इस नए made in India micro turbo jet engine की मदद से भारत की एरोस्पेस इंडस्ट्री को और ज़्यादा इन्हेंस किया जा सकता है। तो इस इंजन के तमाम फायदे हैं। दुनिया भर के अलग-अलग देश ऐसी टेक्नोलॉजी विकसित करते रहे हैं, लेकिन अगर भारत को कोई ऐसी टेक्नोलॉजी खरीदनी पड़ती है तो भारत को दो गुने या फिर तीन गुने चार्ज देने पड़ते हैं और वो भी टेक्नोलॉजी एक से डेढ़ साल बाद मिलती है। लेकिन अब भारत को शायद किसी और देश पर डिपेंडेंट रहने की जरूरत नहीं है, बल्कि हम खुद से ही इन सब चीज़ों को तैयार कर रहे हैं। भारतीय वैज्ञानिकों की इस बड़ी जीत के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।